Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, COVID warriors के बच्चों के लिए MCC द्वारा फाइव mbbs की सीट्स रिजर्व रखी गई हैं। लास्ट ईयर की तरह इनका अलॉटमेंट भी लास्ट में होगा और ये फाइव seat लो मार्क्स वाले कैंडिडेट को अलॉट होती हैं। मैं आपको इस वीडियो में 2020 की कट ऑफ भी बताऊंगा कि किस कट ऑफ पर इन बच्चों को seat मिली थी। तो जिन बच्चों के पेरेंट्स की कोरोना ड्यूटी करते समय डेथ हुई है, जो COVID warriors हैं उनके लिए ये seat रिजर्व हैं। COVID warriors का मतलब ये है कि पब्लिक हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स, जिनमें कम्युनिटी हेल्थ वर्कर्स भी शामिल हैं, जिनकी कोविड नाइन्टीन पेशेंट के डायरेक्ट कांटेक्ट में आने से या उनकी केयर करने से डेथ हो गई थी। इनमें private हॉस्पिटल स्टाफ और retired volunteer, local urban bodies, contractual, daily wages, ad hoc, outsource staff शामिल हैं, जिनकी state government, central government hospital, AIIMS, INS, इसके अलावा जो सेंट्रल मिनिस्ट्री द्वारा हॉस्पिटल नॉमिनेट किए गए थे कोविड नाइन्टीन के लिए, तो उनमें जो कार्यरत थे और उनकी डेथ हो गई थी, तो ये लोग उसमें शामिल हैं। इनके चिल्ड्रन के लिए ये सीटें रिजर्व हैं और उन्होंने, इन चिल्ड्रंस ने नीट क्वालिफाई कर रखा है तो वो इसके लिए एलिजिबल हैं। अब इन सीट्स के लिए अप्लाई कैसे करेंगे? तो हर एक स्टेट में डायरेक्टेड medical education यानी डीएमई ऑफिस होता है। जैसे राजस्थान का डीएमई ऑफिस जयपुर है, यूपी का लखनऊ है, तो ये हर एक स्टेट में डीएमई ऑफिस होता है, यानी कि डायरेक्टेड medical education का ऑफिस होता है। तो इस डीएमई में आपको जाकर एप्लीकेशन सबमिट करना है। डीएमई द्वारा आपकी Eligibility चेक की जाएगी और आप एलिजिबल हैं तो डीएमई द्वारा आपका नाम MCC को भेजा जाएगा और डीएमई एक साथ में सर्टिफिकेट भी भेजेगा MCC को कि ये कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल हैं। और ये application form डीएमई द्वारा MCC को सेवनटीन्थ मार्च ट्वेंटी टू तक भेजा जाना अनिवार्य है, यानी कि लास्ट डेट सेवनटीन्थ मार्च ट्वेंटी टू रखी गई है। तो MCC द्वारा सभी स्टेट डीएमई से एप्लीकेशन रिसीव होने के बाद एलिजिबल कैंडिडेट की मेरिट बेस पर seat अलॉट की जाएगी।
अब ये seat कौन कौन से medical college में अवेलेबल है? तो इसमें एक seat lady Hardinge medical college में है जो गर्ल्स कैंडिडेट के लिए है। दूसरी seat नेताजी सुभाष चंद्र बोस जबलपुर है, तीसरी जेएलएन अजमेर है और चौथी अलापुझा केरला में है और पांचवी लखीरामपुर रायगढ़ छत्तीसगढ़ में। तो ये पांच seat हर एक कॉलेज में एक एक seat रिजर्व है इसमें। अब हम एक बार इसमें देखते हैं कि इसमें हमें फॉर्म कौन सा फिल करना होगा। तो इसमें जो पब्लिक नोटिस दे रखा है एमसीसी ने अपने वेबसाइट पर, उसमें इसका फॉर्मेट दिया हुआ है। तो ये फॉर्मेट आप एक व्हाइट पेपर पर प्रिंट करवा लें और इसको फिल करके डीएमई ऑफिस में डिपॉजिट करना है। डीएमई ऑफिस द्वारा भी एक सर्टिफिकेट जारी किया जाएगा एमसीसी को, उसका भी फॉर्मेट इसमें दिया हुआ है। अब एक बार 2020 की हम कट ऑफ देख लेते हैं। तो 2020 में झारखंड स्टेट के कैंडिडेट को जिसके 540 मार्क्स थे एलएचएमसी मिला था। महाराष्ट्र कैंडिडेट को 512 मार्क्स पर एमजीएम वर्धा मिला था। झारखंड के कैंडिडेट को 464 मार्क्स पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस जबलपुर मिला था। यूपी के कैंडिडेट को जीएमसी हल्द्वानी मिला था 153 मार्क्स पर और महाराष्ट्र के कैंडिडेट को 148 मार्क्स पर जेएलएन अजमेर मिला था। इसके बाद में गुजरात के 116 मार्क्स वाले कैंडिडेट को रिम्स रांची झारखंड मिला था। तो ये पांच seat हैं, लेकिन पिछली बार सिक्स seat का अलॉटमेंट हुआ था क्योंकि एक seat सेंट्रल पूल कोटा की जो डिफेंस पर्सन है, ईएक्स के जो कैंडिडेट होते हैं उनके लिए एक seat वैकेंट रह गई थी, उनकी एक seat वैकेंट रह गई थी, तो उसका भी जो अलॉटमेंट हो गया था एक seat वैकेंट का, तो कोरियर वॉरियर्स को के चिल्ड्रन को दे दिया था इसमें। इसलिए पिछली बार ये छह seat अलॉट हुई थी, अब की बार ये पांच seat अलॉट होंगी। हो सकता है पिछली बार की तरह कोई seat वैकेंट हो जाए या किसी प्रकार, क्योंकि ये अलॉटमेंट लास्ट में होता है तो वो एक दो seat और भी हो सकती हैं। तो ये एक इंफॉर्मेशन थी COVID warriors चिल्ड्रन के लिए। जो एलिजिबल हैं वो अपना application form डीएमई में सबमिट करके ये अलॉटमेंट ले सकते हैं। अलॉटमेंट नीट के मेरिट बेस पर होगा। तो ये जानकारी थी, मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।